जैसे ग्रेशन फ्रेंड आज कोई रेसीपी नहीं है आज बहुत ही काम का वीडियो सेर कर रही हूँ यह है हममेड हैंड वॉष कम सैनिटाइजर यह हैंड वॉष है जिससे आप हैंड सैनिटाइजर के साथ वॉष भी कर सकते हैं वीडियो पूरा देखिए और देखने के बा को चाहिए और इसको मैं इस तरह से कदुकरश कर लोंगी जो हम चीज और अद्रक को चिनने के लिए चिनी यूस करते हैं उससे करना है ताकि यह बारिक को चुरा हो और चल्दी से पिगल जाए तो यह मैं ज्यादा नहीं चाहिए सिर्फ दो चमत चाहिए तो यह मैंने दो चमत चुरा ले लिया इसको एक बरतन में एड़ कर दूँगे और इसमें एड़ करोंगे मैं एक गलास साफ पानी यह जो दो चमत चुरा लिया है उसमें से एक से डेट गलास चितना हैंड़ रेड़ी होता है इसमें दो उबाला जाए और जो हमने साबुन का चुरा एड़ किया वह पिगल जाए तब तक है इसको उबालना है ज्यादा उबालेंगे तो यह बहुत ही गट ठीक को हो जाता ह है इस बंद कर दिया और मैंने इसमें एड़ किया है आधा लिम्बू लिम्बू भी बहुत ही अच्छा सोर्स है ब्लेचिंग का ब्लेचिक एजेंट है यह भी हमें इस्तेमाल करना चुई है अब यहां पर मैं एक कंडिजनर का पाउज एड़ कर या फिर ग्लिश्रेंट य फिर इसको सकते हो यह ज़रूरी नहीं और फिर सिर्फ छब हाथ दोते हूं तो मोश्चर का का म करता है तो आप इसको आवट भी कर सकते हूं अब बहुत ही ज़रूरी एक लिःश्ट का म करता है वो है फिट करी यह हमारा इंडियन सैनेटाइजर है और बहुत ही कामकी चीज़ है अगर आपकी दादी नानी को आपने इसका इस्तेमाल करते हुए देखा होगा तो यह फटक्यरी जो पानी गंदा होता है उसमें भी अगर थोड़ा सा कुमाते हो तो शाफ हो जाता है और हम तो इसको आलू की वैफर्स बगेरा बनाने में भी एड करते है बहुत ही कामकी चीज़ है और अगर आपके मुह में या चाले पड़ गए तो यह भी बहुत इफेक्टिव है तो यह एक छोटा सा टुकड़ा मैंने इसमें एड कर दिया और जब यह पीगल जाए तो हमारा यह हैंड वोश कम सैनिटाइजर रेडी है जब आप मार्केट से आलकोहल बैस सैनिटाइजर लाते हो तो इसका भी बहुत रिस्क होता है यह कम रिस्क वाला और बहुत ही अच्छा सैनिटाइजर कम हैंड वोश रेडी है एक बोटल में भर दिया एक छोटी सी बोटल में भ पानी से दो लीजिए आपका हाथ भी दूल जाएगा और सेनिटैजर भी हो जाएगा तो हे ना यूसफुल तो